તો પ્રધાનમંત્રી narendra modi કે જે પ્રદર્શની નિહાળી રહ્યા છે, સીધી તસવીરો આપ જોઈ રહ્યા છો. કેદારધામમાં પ્રધાનમંત્રી narendra modi પહોંચી ગયા છે અને તેઓ પ્રદર્શનીનું નિરીક્ષણ કરી રહ્યા છે, પ્રદર્શની નિહાળી રહ્યા છે. આ તસવીરો આપ જોઈ રહ્યા છો. કેદારનાથ ધામ ખાતે આવેલી જે પ્રદર્શની છે તેને તેઓ નિહાળી રહ્યા છે. આજે તેઓ બાબા કેદારનાથ ધામમાં છે. આજે તેઓ પૂજા અર્ચના કરવાના છે. સાથે સાથે જે ફેઝ વન, ફેઝ ટુ પરિયોજના છે તેના કામકાજનું પણ તેઓ નિરીક્ષણ કરવાના છે, સમીક્ષા પણ કરવાના છે. ત્યારે તેની પહેલા તેઓ પ્રદર્શની નિહાળી રહ્યા છે, તેની તસવીરો આપ જોઈ રહ્યા છો. આસપાસ સુરક્ષા પણ જોઈ રહ્યા છો અને કેદારનાથનો જે સુંદર અને અપ્રતિમ નજારો છે તે પણ આપ જોઈ રહ્યા છો. પહાડોની વચ્ચોવચ્ચ આવેલું આ મંદિર જે ઘણું જ રળિયામણું લાગે છે અને ખૂબ જ સુંદર લાગી રહ્યું છે અત્યારે.
यहाँ पर थे तो वो धूप आने के बाद अब थोड़ा, आ, आ, थोड़ा, थोड़ी सिचुएशन जो है वो बेटर हो गई है। और पीछे आप देखेंगे ये बिल्कुल केदारनाथ धाम की, आ, जो ऊपर पर्वत, पर्वत श्रृंखलाएं हैं वो अभी आप फिलहाल देखिए कि धूप में चमक रही है। तो बर्फ से ढकी ये पूरी वादियों के बीच केदारनाथ धाम है, जहां पर प्रधानमंत्री अभी कुछ ही देर में विशेष पूजा अर्चना करेंगे। आपको फिर से मैं ये रास्ता दिखाती हूँ। ये देखिए ये पूरा रास्ता जिनको अभी सजाया गया है, इस रास्ते में वो वॉक करते हुए जो परियोजनाएं की गई हैं फेज वन फेज टू में, जो रीडेवलपमेंट का काम किया गया है उनको भी देखेंगे। जगत गुरु आदि शंकराचार्य की मूर्ति का अनावरण भी वो करेंगे। ये मूर्ति पहले भी यहाँ पर थी लेकिन त्रासदी के चलते खंडित हो गई थी, इसे दोबारा बनाया गया है। और केदारनाथ धाम से प्रधानमंत्री narendra modi का लगाव किसी से छुपा नहीं है, क्योंकि अपने दूसरे कार्यकाल में उनका भले ही ये पहली बार आना हो, लेकिन वैसे वो पांचवी बार आज यहाँ पर आ रहे हैं प्रधानमंत्री बनने के दौरान। यहाँ मैं जब आपको तस्वीरें दिखा रही हूँ तो यहाँ ये समझना जरूरी है कि जब 2013 की आपदा आई थी, त्रासदी हुई थी, तो ये सब कुछ तहस नहस हो गया था, जिसको फिर नए सिरे से बनाने की कोशिश की जा रही है। आप देख रहे हैं यहाँ आपको ये पूरा एक, एक रास्ता बना हुआ नजर आ रहा है। ऊपर की तरफ थोड़ा पुल बना हुआ है जिसका उद्घाटन आज प्रधानमंत्री narendra modi करेंगे। सरस्वती मंदाकिनी नदी में बने हुए सेतु हो, आस्था पथ हो, आज इन सब का इनॉग्रेशन भी किया जाएगा। क्योंकि जब 2013 की त्रासदी थी तब प्रधानमंत्री narendra modi Gujarat के सीएम थे और उस वक्त भी उन्होंने पेशकश की थी कि वो मदद करना चाहते हैं, लेकिन उस वक्त चीजें फाइनलाइज नहीं हुई। लेकिन प्रधानमंत्री बनते ही उन्होंने केदारपुरी का जो ड्रीम प्रोजेक्ट अपना उत्तराखंड के लिए बताया, उस पर काम तेजी से चल रहा है। ऐसे में आज पांचवी बार प्रधानमंत्री narendra modi बाबा के दरबार में हैं और उनका लगाव यहाँ पर बहुत है। जिस तरीके से पिछली बार भी हमने देखा था कि एक गुफा में वो गए थे, जो आजकल लोगों के बीच बहुत ज्यादा प्रचलित है।
फुल उसकी बुकिंग भी रहती है। ऐसे में प्रधानमंत्री का आना दो कारणों से बहुत ज्यादा यहाँ पर महत्वपूर्ण माना जाता है। एक तो जिस तरीके से 2013 की त्रासदी के बाद लोगों के मन में भी डर बैठ गया था कि क्या ऐसी जगहों पे जाया जाए जो इतनी दुर्गम है, जहां पर इस तरीके की स्थिति एक बार हो चुकी है, वो डर भी प्रधानमंत्री narendra modi ने लोगों का निकाला है। पांचवी बार आज वो केदारनाथ धाम में पहुंचे हैं और इसी की वजह से टूरिज्म की भी अगर बात करें, जो यात्री हैं, जो श्रद्धालु हैं, वो भी यहाँ पर आते हैं। तस्वीरें भी आप एक बार फिर पर्वत श्रृंखलाओं के देखते चलिए। और दूसरा काम जो त्रासदी के बाद प्रधानमंत्री narendra modi ने किया वो रीडेवलपमेंट का काम है, क्योंकि सब कुछ तबाह हो गया था केदारनाथ धाम से लेकर श्रीनगर तक की अगर बात करें, जो गढ़वाल का श्रीनगर है वहां तक तबाही का मंजर लोगों ने देखा था। ऐसे में केदारपुरी बने, केदार नगरी बने, एक ऐसी नगरी जो केदारनाथ धाम की नगरी हो, उसको लेकर ड्रीम प्रोजेक्ट प्रधानमंत्री narendra modi का रहा है, जिसकी फेज वन फेज टू में पूरे हो गए काम को आज वो इनॉग्रेट करेंगे, नए कामों का शिलान्यास भी कर सकते हैं और अतिरिक्त फंड भी आज सरकार को दिया जाएगा ताकि इस काम को तेजी से किया जाए और जो काम हो रहे हैं उनको माइन्यूटली वो देखने के लिए भी जाएंगे।
जी
जी
बिल्कुल प्रियंका, और ये बेहद जरूरी भी था, जैसा कि प्रियंका ने भी कहा कि एक बार आस्था को पुनर्जागृत करना उनके लिए बेहद जरूरी था, क्योंकि जो 2013 की त्रासदी आई थी उसने केदार नगरी में सब कुछ तबाह कर दिया था और उसके बाद एक बार फिर से इस पूरे केदारनाथ का पुनर्निर्माण कराया गया है और इसी की आज जो विकास परियोजनाएं पहले से चली आ रही हैं, जो विकास कार्य अब तक हुए हैं केदारनाथ धाम नगरी में, उसको लेकर आज समीक्षा भी करेंगे PM modi और साथ-साथ कई और विकास परियोजनाओं की आज आधारशिला भी वो रखेंगे। और ये देखिए केदारनाथ का सुंदर मंदिर कितना खूबसूरत ये लग रहा है, आज फूलों से इसको सुसज्जित किया गया है। कल यहाँ पर दीपोत्सव हुआ था और आज प्रधानमंत्री मोदी यहाँ पर पहुंचे हैं। कुछ ही देर में विशेष पूजन अर्चन यहाँ पर शुरू होगा। नंदी बाबा के भी दर्शन आप कर सकते हैं। यहाँ पर देखिए तस्वीरें हम आप तक लगातार पहुंचाने की कोशिश कर रहे हैं, ये सुंदर और भव्य तस्वीरें। और PM modi यहाँ पर कुछ ही देर में पहुंचेंगे। इससे पहले वो आपने देखा था जो शिलाएं बनी हुई थी उनमें भगवान शिव की, भगवान शंकर की प्रतिमाओं को सुंदर तरीके से निखारा गया था और उसी को निहारते हुए आगे बढ़ते हुए प्रधानमंत्री narendra modi, तस्वीरें लगातार हम आप तक पहुंचा रहे हैं। और अब यहाँ पर बतौर प्रधानमंत्री पांचवी बार वो पहुंचे हैं। भले ही दूसरे कार्यकाल में ये उनका पहला दौरा है, लेकिन अगर, अगर पहले कार्यकाल की बात की जाए तो पांच, चार बार वो यहाँ पर पहुंचे थे और ये पांचवी बार है जब वो यहाँ पर पहुंच रहे हैं। और अब से कुछ ही देर में ये विशेष पूजन अर्चन शुरू होगा। प्रियंका देखिए आज का दिन इसलिए भी बहुत महत्वपूर्ण है क्योंकि आज साथ साथ 12 ज्योतिर्लिंगों में जब केदारनाथ धाम में पूजन अर्चन शुरू होगा उस वक्त इन 12 ज्योतिर्लिंगों में भी पूजन अर्चन शुरू हो जाएगा।
बारह ज्योतिर्लिंगों में यहाँ का लाइव प्रसारण तो जाएगा ही, लेकिन विशेष पूजा अर्चना भी वहां पर की जाएगी। आज के दिन की अगर हाईलाइट बोले तो हाईलाइट प्रधानमंत्री narendra modi जो यहाँ पर आकर आदि गुरु शंकराचार्य की मूर्ति का अनावरण कर रहे हैं, वो बेहद बड़ी बात है। तमाम संत समाज से हमारी कल से यहाँ पर बातचीत हो रही है और उनका कहना है कि मूल है, स्तंभ है जगत गुरु आदि शंकराचार्य। ऐसे में उनके बारे में आज प्रधानमंत्री के द्वारा जानकारी सब तक पहुंचेगी।